आप सभी का स्वागत है। अभी मैं आप सभी को Counselling को लेकर कुछ important rules, regulations and process आपको बताने वाला हूं, इसको समझिएगा, क्योंकि मैं आप सभी को बता दूं कि पतला सा नोटबुक तैयार कर लीजिएगा। आज के वीडियो में और आने वाले कुछ वीडियोज में बहुत सारे इंपॉर्टेंट रूल्स एंड रेगुलेशंस के बारे में आपको बताऊंगा। अगर आपको लगता है कि Counselling का प्रोसेस आपको कंप्लीटली आता है तो ऐसा नहीं सोचें, हर एक छोटे से छोटे पॉइंट पर आपको ध्यान देना पड़ेगा और मैं आपको यूट्यूब पे बहुत अच्छे तरीके से समझा दूंगा। शुरू करते हैं और हाँ, सब्सक्राइब कर लीजिए। सबसे पहला रूल आप सभी को बता दूं कि एक रूल बना है पिछले साल कि जब तक all MCC all India quota first round का लिस्ट नहीं जारी करता है तब तक स्टेट का फर्स्ट राउंड जारी नहीं होगा। इसका मतलब सबसे पहले एमसीसी का यानी ऑल इंडिया कोटा का फर्स्ट राउंड जारी किया जाएगा, उसके बाद ही स्टेट सभी जारी करेंगे। कुछ स्टूडेंट्स पूछेंगे कि कुछ स्टेट अभी रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं, उससे कोई मतलब नहीं है, रजिस्ट्रेशन अभी करें या बाद में करें। सबसे पहले all India quota first round ही जारी करेगा, उसके बाद ही स्टेट का जारी होगा। उसके बाद एमसीसी यानी all India quota second round, then state का, उसके बाद all India quota mop up, then state mop up, उसके बाद all India quota extra, then state extra. ये आप सभी को समझ में आ गया। अब आप सभी यहाँ पे देखें, ये जो आप सभी देख रहे हैं ये कंप्लीट एमसीसी यहाँ पे Counselling करेगा यानी ऑल इंडिया कोटा के थ्रू। ये जो सेवन पॉइंट आप सभी देख रहे हैं, इन सभी सेवन पॉइंट्स पे बहुत बेहतरीन तरीके से एक एक पॉइंट एक्सप्लेन करके मैंने पहले एक वीडियो अपलोड कर दिया है। मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि ये वीडियो देखने के बाद लिंक जो दे रखा है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उसको जरूर देख लीजिएगा। बहुत अच्छे तरीके एक्सप्लेन कर दिया है, एक एक पॉइंट जो एमसीसी ने बताया है वो मैं आपको बता दिया हूं, तो इसको देख लीजिएगा, तो ये सभी पॉइंट आपका क्लियर हो जाएगा। ठीक है, अब मैं आप सभी को इस टेबल के बारे में समझा देता हूं। बहुत इंपॉर्टेंट टेबल है, बहुत सारे स्टूडेंट्स को ये समझ में नहीं आता है। अब आप सभी देखें, सबसे पहले जब आप सभी एमसीसी के वेबसाइट पे रजिस्ट्रेशन करेंगे तो आप सभी को रजिस्ट्रेशन करते वक्त प्रॉपर डिटेल देंगे और आपको पेमेंट करना होगा। कितना पेमेंट करना होगा मैं आप सभी को बताता हूं। अगर आप अनरिजर्व्ड कैटेगरी से हैं तो आपको वन थाउजेंड जो कि नॉन रिफंडेबल होगा, प्लस आपको टेन थाउजेंड यानी आपको इलेवन थाउजेंड पेमेंट करना होगा रजिस्ट्रेशन का टाइम ही ग्यारह हजार। अगर आप रिजर्वेशन आपके पास है तो फाइव हंड्रेड नॉन रिफंडेबल और इसका टेन थाउजेंड का फिफ्टी परसेंट आधा यानी फाइव थाउजेंड आपको, यानी एससी एसटी ओबीसी के लिए फाइव थाउजेंड आपको लगेगा, यानी पचपन सौ फिफ्टी फाइव हंड्रेड लगेगा रिजर्वेशन कैटेगरी वाले को। ये पेमेंट रहा। अब मैं आप सभी को बता रहा हूं, जब एमसीसी फर्स्ट राउंड जारी करेगा ऑल इंडिया कोटा का, जब फर्स्ट राउंड जारी होगा तो उसके बाद आप सभी को समझाता हूं, अगर जारी हुआ, अगर आपको कॉलेज अलॉट हो गया, और आपको कॉलेज अलॉट नहीं हुआ, अगर आपको कॉलेज अलॉट नहीं हुआ तो आप ऑटोमेटिकली सेकेंड राउंड के लिए एलिजिबल है ऑल इंडिया कोटा के। आपको दोबारा सेकेंड राउंड में रजिस्ट्रेशन नहीं करना है। हाँ, सेकेंड राउंड में चॉइस फिलिंग करना है, फर्स्ट राउंड में भी चॉइस फिल करना है और सेकेंड में भी करना मैंडेटरी है। तो अगर आपको फर्स्ट राउंड में कॉलेज नहीं मिला है तो सेकेंड राउंड में सिर्फ आपको चॉइस फिल करना है। लेकिन अगर आपको फर्स्ट राउंड में कॉलेज अलॉट हो गया, आपको क्या करना है? अगर आपको फर्स्ट राउंड में कॉलेज अलॉट हो गया लेकिन आप चाहते हैं उस कॉलेज में एडमिशन नहीं लेना, तो इसको कहते हैं फ्री एग्जिस्ट। फ्री एग्जिस्ट का मतलब यह होता है कि अगर आपको all India quota first round में कॉलेज अलॉट हो गया लेकिन उस पर्टिकुलर कॉलेज में जाकर अगर आप एडमिशन नहीं लेते हैं तो इसको माना जाएगा कि हाँ आपने उस सीट को छोड़ दिया, इसको फ्री एग्जिस्ट करते कहते हैं। और जो आपका रिफंडेबल पेमेंट है, जो भी आपका रिफंडेबल पेमेंट है टेन थाउजेंड और फाइव थाउजेंड, जो जिस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, वो आपका जब्त नहीं किया जाएगा, वो सुरक्षित रहेगा। ठीक है, तो अगर आप आपने और हाँ बट अगर आपने ऑल इंडिया कोटा में जो आपको अलॉट हुआ आपने जाकर एडमिशन ले लिया, तो एडमिशन लेने के बाद या तो आप अपग्रेड कीजिए या नहीं कीजिए। अगर आप अपग्रेड नहीं करते हैं, उस कॉलेज से खुश है, देन इट्स ओके. लेकिन फर्स्ट राउंड में जो कॉलेज आपको मिला, आपने जाकर कॉलेज में एडमिशन ले लिया, तो अगर आप अपग्रेड करना चाहते हैं तो उसी कॉलेज को आपको बताना होगा कि सर मुझे अपग्रेड करना है, वहीं एक फॉर्म फिलअप कराएगा, वहां से अपग्रेड का प्रोसेस शुरू हो जाएगा। तो आप ऑल इंडिया कोटा में फर्स्ट राउंड में अगर अपग्रेड करना चाहते हैं तो करके आप सेकेंड राउंड में जा सकते हैं। ठीक है, और हाँ एक बात और ध्यान से, अगर आप अपग्रेड करते हैं सेकेंड राउंड में जाते हैं, अगर सेकेंड राउंड में कोई कॉलेज आपको मिल गया तो जो फर्स्ट राउंड वाला कॉलेज है वो ऑटोमेटिकली आपका कैंसिल हो जाएगा। अगर आप चाहिएगा कि नहीं जो फर्स्ट राउंड में कॉलेज था वहीं चाहिए, तो ऐसा नहीं होगा। सेकेंड राउंड में अपग्रेडेड कॉलेज मिलते ही फर्स्ट राउंड का कॉलेज आपका कैंसिल हो जाएगा, उस सीट पे दूसरा स्टूडेंट आ जाएगा। तो आपको सेकेंड राउंड में एडमिशन लेना पड़ेगा। ठीक है, चलो इसके बाद ये आपको समझ में आ गया। अब आप अब बात करते हैं all India quota second round. All India quota second round में आ, अगर आपको सीट अलॉट नहीं हुआ देन कोई बात नहीं, आप मॉपअप के लिए एलिजिबल हैं, मॉपअप राउंड के लिए। All India quota mop up में अगर सेकेंड राउंड में आपको कॉलेज नहीं मिला तो मॉपअप राउंड में आपको रजिस्ट्रेशन करने की फिर से जरूरत नहीं है। लेकिन अगर सेकेंड राउंड में आपको कॉलेज मिल गया तो मेरी बात ध्यान से सुनेंगे। यहाँ पे अगर सेकेंड राउंड में आपको कॉलेज मिला तो आपको फ्री एग्जिस्ट करने का मौका नहीं मिलेगा, पहला पॉइंट। सेकेंड पॉइंट, अगर आपको सेकेंड ये सेकेंड राउंड में कॉलेज मिला तो आपको सेकेंड राउंड में कॉलेज अपग्रेड करने का मौका नहीं मिलेगा। आपको नोट डाउन कर लेना है। फिर से बताता हूं, अपग्रेड करने का मौका सिर्फ और सिर्फ फर्स्ट राउंड में मिलता है, सेकेंड राउंड में अपग्रेड के कोई मौका आपको नहीं मिलेगा। सेकेंड राउंड में अगर आपको कॉलेज मिल गया तो चाहे तो आप एडमिशन ले सकते हैं, चाहे तो नहीं ले सकते हैं। अगर आप एक बार सेकेंड राउंड में जो कॉलेज मिला, आपने सेकेंड राउंड अलॉटेड कॉलेज में एडमिशन ले लिया, तो आपको रिजाइन करने का मौका नहीं मिलेगा, रिजाइन नहीं कर सकते आप एडमिशन सेकेंड राउंड लेने के बाद। सेकेंड पॉइंट, अगर आपको सेकेंड राउंड में कॉलेज मिला लेकिन आप एडमिशन लिए ही नहीं, देन इट्स ओके, बट आपका जो सिक्योरिटी डिपॉजिट है वो जब्त कर लिया जाएगा। यहाँ पे क्या है, यहाँ पे देखिए फ्री एग्जिस्ट फर्स्ट राउंड में है, सेकेंड राउंड में कोई फ्री एग्जिस्ट नहीं है। आई थिंक आप सभी को ये समझ में आ गया होगा। बट अगर सेकेंड राउंड में आप एडमिशन ले लेते हैं तो आपका सिक्योरिटी डिपॉजिट जब्त नहीं होगा, वापस आ जाएगा बाद में, ठीक है। यहाँ पे एग्जिस्ट फॉर, यहाँ पे मतलब इसका मतलब आप फी जब्त कराकर एग्जिस्ट कर सकते हैं अगर ज्वाइन नहीं करते हैं तो। मतलब क्या, सेकेंड राउंड में आपको कॉलेज मिला बट आपने ज्वाइन नहीं किया तो आपका जो सिक्योरिटी मनी है वो जब्त कर लिया जाएगा, यहाँ पे वही बताया गया, ठीक है। बट अगर आप यहाँ पे ज्वाइन कर लेते हैं सेकेंड राउंड में अलॉटेड कॉलेज में, तो आप अगले राउंड के लिए एलिजिबल नहीं है, इनएलिजिबल है। आई थिंक आप सभी को समझ में आ गया होगा। Same process state quota first second round में भी है, सेम प्रोसेस यहाँ पे देखिए, सेम प्रोसेस है, सेम प्रोसेस देख लीजिए आप। तो आई थिंक आप सभी को ये समझ में आ गया होगा। कोई दिक्कत हो तो मुझे बता देना, फिर से मैं सेपरेट वीडियो बनाकर आपको समझा दूंगा। आई थिंक आप सभी को समझ में आ गया होगा। मैं फिर से एक शॉर्ट में रिपीट कर देता हूं। अगर आपको फर्स्ट राउंड में कॉलेज मिला, आप एडमिशन लेकर अपग्रेड कर दीजिए, सेकेंड राउंड में आप चले जाइएगा। बट अपग्रेड में सेकेंड राउंड में कॉलेज आपको मिला तो फर्स्ट राउंड वाला ऑटोमेटिकली कैंसिल हो जाएगा। लेकिन अगर आप चाहते हैं सेकेंड राउंड जो आपको कॉलेज मिला नहीं एडमिशन लेना चाहते हैं, इट्स ओके, छोड़ दीजिए, आपका ये पैसा जब्त हो जाएगा, ठीक है। बट अगर आप सेकेंड राउंड में आपको कॉलेज मिला, आपने एक बार एडमिशन ले लिया, तो आपके पास कोई ऑप्शन नहीं बचता है, रिजाइन नहीं कर सकते। बट सेकेंड राउंड में जो कॉलेज मिला, आप चाहते हैं एडमिशन नहीं लेना, छोड़ दीजिए, आपको यहाँ पे ये आ, बस आपको क्या होगा, ये सिक्योरिटी मनी जब्त कर लिया जाएगा। आई थिंक आप सभी को समझ में आ गया होगा, मैंने बहुत अच्छे से समझा दिया। इसको नोट डाउन कर लीजिए, हो सकता है कि आपको एक से दो बार वीडियो और देखना पड़े। देखिए आप मुझे मैसेज कीजिए, जो भी समझ में नहीं मैसेज कीजिए, मैं आपको सुना दूंगा। अगले कुछ वीडियो जाएंगे, बहुत इंपॉर्टेंट आपके लिए होंगे। चलो अभी कितना ही, मिलते हैं अगले वीडियो।